A wonderful morning to all my viewers. नमस्कार, सुप्रभात, आभार, अभिनंदन। मैं स्मिता गुप्ता आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम बिहार बिहान में। कल का दिन किसने देखा है तो आज का दिन भी खोए क्यों। कल का दिन किसने देखा है तो आज का दिन भी खोए क्यों। जिन घड़ियों में हंस सकते हैं उन घड़ियों में रोए क्यों। जी हाँ, हर पल बहुत ज़रूरी है कि हम अपने हर जीवन के हर पल को जिस रूप में आया है उस रूप में स्वीकार करें और खुशी-खुशी उस पल को जिएं। अगर संघर्ष है तो खुशी भी आएगी, अगर संघर्ष है तो सफलता भी आएगी। तो बहुत ज़रूरी है कि हम इस पल को जिएं, आनंद से जिएं और हमेशा सकारात्मक रहें। इसके साथ ही साथ दोस्तों करते हैं बिहार बिहान के पहले सेगमेंट की शुरुआत। जी हाँ, बहुत ज़रूरी है कि हम अपने दिन की शुरुआत कुछ खास, कुछ ऐसी बातों के साथ करें जिससे हमारा पूरा दिन, हमारी सोच सकारात्मक रहे। और इसलिए बिहार बिहान लेकर अपने पहले सेगमेंट में आता है अनमोल वचन। तो देखते हैं क्या खास है आज हमारे पहले सेगमेंट अनमोल वचन में।
मनुष्य जितना ज्ञान में घुल गया हो उतना ही कर्म के रंग में रंग जाता है।
जी हाँ, वक्त हो चुका है हमारे खास मेहमान से आपको रूबरू करवाने का और अपने मेहमान के बारे में आपको बताती चलूँ, आज हमारे साथ जो बेहद ही खास मेहमान इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं, वरिष्ठ पत्रकार, राष्ट्रीय सहारा से अवकाश प्राप्त रमाकांत प्रसाद, जिन्हें पत्रकारिता और साहित्य के जगत में चंदन के नाम से भी जाना जाता है। वह नवभारत टाइम्स में अभी सलाहकार के रूप में कार्यरत हैं। जी हाँ, आइए अपने सभी दर्शकों के साथ मिलकर स्वागत करते हैं हमारे खास मेहमान रमाकांत प्रसाद जी का।
जी नमस्कार, दूरदर्शन के श्रोताओं को मेरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब।
बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका हमारे स्टूडियो में। सर, पत्रकारिता में आपने एक बहुत ही लंबा समय बिताया है। कहते हैं भारत में पत्रकारिता का उदय बहुत पहले हो चुका था। नारद मुनि को पत्र के वंशज कहते हैं पत्रकारों को, जो उस वक्त विचारों का आदान प्रदान करते थे, एक जगह से दूसरी जगह समाचार पहुंचाते थे।
जी जी। जी जी।
उस वक्त से आज तक का जो सफ़र है पत्रकारिता का, काफ़ी बदल चुका है। इस बारे में आपकी क्या राय है?
तो बिल्कुल, अब जहाँ नारद जी की बात करते हैं तो वो उनकी जो एक इमेज जो बनता था वो सूचना पहुँचाने के लिए होता था या फिर सूचना के द्वारा कुछ द्वंद्व पैदा करने का होता था।
जी जी।
लेकिन बाद के दिनों में जब पत्रकारिता जब फलते फूलने लगी तो इसका सबसे अच्छा सदुपयोग हुआ आज़ादी के समय। जब हमारा देश गुलाम था और हम आज़ादी के लिए संघर्ष कर रहे थे, उस समय अपने अखबार की भूमिका बहुत अच्छी हुई और आज़ादी पाने में अगर कोई सबसे कारगर साबित हुआ तो वो मेरा हथियार था अखबार।
जी।
एक एक उक्ति भी है कि जब न तीर न तीर निकालो न तोप निकालो, अगर है ज़रूरत तो अखबार निकालो। तो वो अखबार निकालते थे वो लोग और अखबार निकाल के आज़ादी की लड़ाई को आगे बढ़ाते रहते थे।
जी।
बाद के दिनों में क्या हुआ पत्रकारिता में कि वह पैसन नहीं रह गया, कोई सामाजिक काम के प्रति उसकी बहुत लाइबिलिटी नहीं रही। उसमें आज़ादी आंदोलन एक बहुत महत्वपूर्ण इवेंट था।
जी।
बाद के दिनों में क्या हुआ, हम सूचना के तंत्र हो गए, हम बताने लगे लोगों को, लेकिन उसका कोई उसका बहुत बड़ा उद्देश्य नहीं होता था। नतीजा क्या हुआ कि पत्रकारिता जो आज़ादी के समय में हुई वो धीरे धीरे अपने कह सकते हैं कि अपने नीचे स्तर को प्राप्त करते चली गई। अब तो जो अब अब तो जब हम डिजिटल में आ गए हैं तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो हम लोग उसको ग्राह्य करते हैं और बाद में मालूम होता है कि वो झूठ झूठ है।
जी।
तो इस सब सफ़र बहुत लंबा रहा, लेकिन एक बात सच है कि जैसे ही हम फोर्थ स्टेट होते हैं तो कभी भी किसी समस्याएँ का अगर अगर शुरुआत होती है तो वह अखबार से होती है और अखबार उसका निदान निकालता नहीं है, लेकिन निदान के लिए प्रेरित करता है।
जी जी बिल्कुल।
जी।
बिल्कुल, अगर आज़ादी की बात हुई है तो गांधी जी की बात ज़रूर होगी।
हम्म हम्म।
और गांधी जी ने कहा था कि समाचार पत्र का उद्देश्य जनता की इच्छाओं, विचारों को समझना और उन्हें व्यक्त करना है। दूसरा उद्देश्य जनता में वांछनीय भावनाओं को जागृत करना है और तीसरा उद्देश्य सार्वजनिक दोषों को निर्भयतापूर्वक प्रकट करना है। इन उद्देश्यों की पूर्ति आज के समय में समाचार पत्र कर रहा है।
अपने एक दायरे में कर तो रहा है। दायरे कहने का मतलब है कि जब हम अखबार में काम करते हैं तो हमारे साथ में सरकार भी, समाज भी होता है। तो एक बंदिश ज़रूर होती है समाज का भी और सरकार का। इस बीच में एक संतुलन बनाते हुए हम वैसी चीज़ों को रखते हैं या उस चीज़ों को रखने में एक पत्रकार की हैसियत से मुझे बहुत खुशी होती है जब हम किसी अच्छे कार्यों का उल्लेख किसी के बहाने कर रहे हों, किसी व्यक्ति के बहाने जिस जिन्होंने बहुत वैज्ञानिक रिसर्च किया हो, किसी किसान के माध्यम से जिन्होंने उत्पादन में अपनी बहुत भूमिका निभाई हो, और कहीं कहीं उससे ज़्यादा ये हम हमें खुशी तब होती है जब किसी दूर दराज के किसी बच्चे की योग्यता को हम ला के रखते हैं।
जी।
हालांकि इसके बरक्स हमें सरकार की योजनाओं को लाने लाना के एक कह सकते हैं कि उम्मीद भी जनता पाल लेती है और हम लोग सरकार की योजनाओं को लाते भी हैं और इसलिए लाते हैं कि उसकी जो अच्छाई है, उससे जो आपको फ़ायदा हो सकता है, उस योजनाओं से कहाँ आप उसके पूर्ति में आप सहायक हो सकते हैं, आप उसका उपयोग कीजिए, सरकार के साथ में रहिए और अपनी प्रगति कीजिए।
जी। हम्म हम्म।
तो ऐसी खबरों को हम लोग ज़रूर लाते हैं। साथ में हमारे श्रोता जो पाठक होते हैं वो कई विचार के होते हैं, उनके लिए वैचारिक भूख के लिए हम लोग एडिटोरियल लिखते हैं, फिल्म की स्थिति, फिल्म जानने वाले होते हैं उन फिल्म की कहानियाँ लिखते हैं और साथ में कविता कहानी का भी एक संग्रह कभी कभी पेज में देते हैं ताकि जो साहित्यिक पाठक हैं उसको भी पढ़ें। तो कहने का मतलब है कि अब अखबारों में विभिन्न पाठकों के कह सकते हैं कि संख्या को देखते हुए महिलाओं के लिए अलग, बच्चों के लिए अलग, साहित्यकारों के लिए अलग, ऐसा करके हम उन्हें संपुष्ट करते हैं, संतुष्ट करते हैं।
जी।
ये अखबार की एक भूमिका है।
बिल्कुल, आप कई अखबारों से जुड़े रह चुके हैं सर, साथ ही साथ रेडियो, दूरदर्शन से भी जुड़े हैं।
हम्म।
लेकिन इन सबसे पहले अगर बात करें पत्रकारिता की, पत्रकारिता का महत्व, उनके उद्देश्यों की, पत्रकारिता का अर्थ क्या है, इस बारे में संक्षिप्त में हमारे दर्शकों को क्या बताना चाहेंगे?
हम्म। देखिए, पत्रकारिता का अगर एक तरह से कहें कि परिभाषित करना चाहें तो वो एक जिम्मेवारी के तहत उसको कह सकते हैं कि उसे संपुष्ट किया जा सकता है।
जी, जी।
आपकी जिम्मेवारी है कि जो फोर्थ स्टेट के नाते जनता आपसे उम्मीद करती है, है ना, उसको आप उसके साथ आगे परोसें।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
उसकी जो समस्याएं हैं, वो समस्याएं चाहे कह सकते हैं किसानी से हो, वो समस्याएं चाहे बाढ़ की हो, वो समस्याएं चाहे उनके अपने संघर्ष की हो, वो समस्याएं बेरोजगारी की हो, उससे जूझने में आप उनकी कितनी सहायता करते हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
अगर सपोज कर लीजिए आज की सबसे बड़ी ज़रूरी है बेरोजगारी, तो हम हम लोग एक कैरियर पेज निकाला करते थे जिसमें कि सरकार के द्वारा जो जो विज्ञापित होते थे नौकरियां उनको दिया करते थे, प्राइवेट नौकरियां दिया करते थे, ताकि उनको एक रास्ता मिले और वो वहाँ तक पहुँच सके और वो बेरोजगारी से निकलने में एटीज महसूस करें।
हम्म हम्म। जी।
ये पत्रकारिता का एक उद्देश्य हुआ। लेकिन साथ में हम राजनीतिक विचारों का भी प्रतिपादित करते हैं, तो हम ध्यान में ये रखते हैं कि तमाम दल जो हैं ये महसूस ना करें कि हम किसी का पक्ष ले रहे हैं, तो उनकी बात, उनके विचार को अपने समीक्षात्मक ढंग से रखते हुए, जनता से जोड़ते हुए और जनता की सुविधा के अनुसार हम समय समय पर परोसते रहते हैं, ताकि वो भी राजनीतिक, सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जागरूक हो सकें।
जी। आज के दौर की, आज के वक्त की अगर बात करें तो हमारे बच्चे जिस क्षेत्र में रुचि रखते हैं, हम उन्हें उस क्ला, उसकी क्लासेस करवाते हैं, उससे जुड़े करियर उन्हें चुनने को बताते हैं। लेकिन जब आपके स्कूल और कॉलेज समय की बात करते हैं, इस वक्त उस वक्त का दौर था जब माता-पिता को इतनी चिंता नहीं होती थी कि हमारे बच्चे को किस क्षेत्र में रुचि है। तो आपके जो स्कूल और कॉलेज का दौर था, उस वक्त से ही आप पत्रकारिता के क्षेत्र में आपकी रुचि थी, डिबेट या ऐसा कोई, या फिर अचानक से आपका करियर का चुनाव हुआ पत्रकारिता के क्षेत्र में?
स्कूल लाइफ में तो पत्रकारिता के बारे में मैंने कभी सोचा भी नहीं।
जी, जी।
और सचमुच साहित्य के बारे में मुझे याद है कि मैं क्लास फिफ्थ में था तो हम लोग को खिलंदड़ कहा जाता था, मतलब पढ़ने लिखने वाले हम लोग लोग थे नहीं, खेलते कूदते रहते थे।
जी, जी।
और एक ऐसा होता था कि हुट आउट करना होता है कि किसी कार्यक्रम में, तो वो हम लोग वो ग्रुप हम लोग किया करते थे। तो एक दिन हमारे यहाँ गुलाब खंडेलवाल करके एक कवि आए और उनका कविता पाठ था, और उस कविता पाठ में वो जब भी कुछ पढ़ते उसके पहले हम लोग वाह वाह कर देते थे। तो एक बार बिगड़ गए कि अरे पंक्ति सुनो उसके बाद वाह वाह करो।
जी।
तो मेरे बगल में बैठी हुई थी विभा खंडेलवाल, तो मेरा हाथ पकड़ी, बोले अरे मेरे पापा हैं। जब वो बोली मेरे पापा हैं, तब हम उनको गौर से सुनने लगे। तब पहली बार साहित्य का रसास्वादन हमने उस समय किया। लेकिन उस समय भी मुझे लिखने का प्रेरणा नहीं मिली। जब बीएससी करने के बाद अचानक कहीं से ये बात आई, तब मुझे लगा कि कुछ कहने के लिए ये क्षेत्र बड़ा ज़रूरी है।
जी।
और तब उस समय ये ज़रूरी नहीं होता था कि आप पत्रकारिता का कोर्स किए हुए हों। वैसे क्षणों में हम अखबारों में लिखने लगे, लिखते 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 फिर सीधे नौकरी में आ गए। और फिर उसके बाद जूनियर रिपोर्टर से शुरू करके हम यहाँ पटना मैंने स्थानीय संपादक राष्ट्रीय सहारा के बने और अवकाश प्राप्त करने के बाद नवभारत टाइम्स में सलाहकार संपादक के रूप में हैं। इसलिए वो बचपन से लेके कॉलेज लाइफ तक कहीं था ही नहीं। हाँ, साहित्य के प्रति थोड़ी सी आसक्ति उस दिन हुई जिस दिन हम गुलाब खंडेलवाल को, मैंने विभा खंडेलवाल के कारण सुने कि वो उनके पापा हैं।
जी। रमाकांत जी, पत्रकारिता से जुड़े कई कार्य आपने किए हैं। इसके साथ ही साथ कई महत्वपूर्ण मुद्दे जिसमें स्वास्थ्य, जनसंख्या, इन विषयों पर आपने रिसर्च कार्य भी किया है।
हम्म।
इन विषयों पर थोड़ा प्रकाश डालें।
जी बिल्कुल, मेरा मेरे पत्रकारिता का जो मेन विषय था वो स्वास्थ्य, कृषि और ये भाजपा, ये मेरे, मेरा अपनी रुचि का था। स्वास्थ्य पर मैंने कई काम, लेकिन समय चूँकि बहुत कम है, एक छोटी सी बात बताना चाहूँगा।
जी।
एक बीमारी होती है हीमोफीलिया।
जी।
हीमोफीलिया बारे में कहा जाता है कि अमीरों की बीमारी है, लेकिन सच ये है कि वो बिहार के गरीबों में भी वो ज़्यादा प्रतिफलित हो रहा था। उसके चैप्टर के सोसाइटी के हेड थे कुमार शैलेंद्र जी, उन्होंने मुझे जानकारी दी।
हम्म, हम्म।
फिर हम हीमोफीलिया पर रिसर्च करना शुरू कर दिए कि कितने पेशेंट हैं बिहार में, किस तरह के पेशेंट हैं, उनकी इनकम का साधन क्या है, वो किस वर्ग के हैं।
हम्म, हम्म।
और उस अध्ययन के बाद जब मैंने देखा तो लगा कि भाई सारे गरीब ही इसमें ज़्यादा ज़्यादा इनरोल हैं।
जी।
वो बीमारी ऐसी होती थी कि कहीं भी कट गया तो खून रुक, रुकता ही नहीं था और उसके कारण मौत हो जाती थी।
ओ। जी।
तो हम उन तमाम रिसर्च को अपने अखबार में स्थान दिया और फिर उस पूरे पुलिंदे को लेकर के तत्कालीन स्वास्थ्य मंत्री थे ये चंद्रमोहन राय जी, उनके पास मैं गया और उनकी भयावहता को उनको बताया, कहा कि ये बहुत ज़रूरी है और आप इस पर कुछ काम करते हैं तो आपका सरकार का नाम भी होगा और लोग इससे आपके प्रति हमारे विश्वास भी व्यक्त करेंगे। और जब उन्होंने भयावहता देखा तो उन्होंने पहली बार घोषणा किया कि इसके जो मरीज है उनकी दवा जो बहुत कीमती और बाहर से आती है वो बिहार सरकार मुफ्त उपलब्ध कराएगी पीएमसीएच में।
जी। हम्म हम्म।
और तब जाके मुझे एक सुकून मिला कि चलो मेरे एक रिपोर्ट से इतने जो बीमार लोग हैं उन्हें अब मुफ्त दवा मिलेगी।
जी।
तो ये शोध करने का जो तरीका होता है वो कहीं ना कहीं प्रतिफलन होता ही है। अगर आप कोई एक सीक्वेंस में देते हैं और तब सरकार भी मानती है तो ये एक ज़रूरत है।
बिल्कुल।
सरकार ऐसा कई बार करती है कि अखबार की रिपोर्टों पर अपना फैसला बदलती है या फैसला नया करती है।
हम्म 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 बिल्कुल।
तो वो एक बहुत ही बेहतर उदाहरण मेरे पत्रकारिता कर रहा है जब चंद्रमोहन राय जी ने फ्री किया, वो बहुत कीमती दवा होती थी।
जी बिल्कुल, सुकून मिलता है जब आपके कार्य से किसी एक वर्ग को मदद मिलती है, ऐसी मदद जिससे कि उनकी जीवन सुरक्षा हो सकती है।
हम्म। हम्म
अखबार, कई अखबार आज के समय में भी हैं और पहले भी थे। अखबारों में एक विशेष स्थान होता है कॉलम, जिसमें साहित्यिक, हास्यात्मक, व्यंग्यात्मक कई विषयों पर एक छोटा सा लेख होता है और उसमें भी आपके कई लेखकों को, कई लेखन को जगह मिली है।
हम्म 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 जी जी। हाँ। जी जी।
उसमें से कुछ खास जो आपके दिल के बेहद करीब हो।
बिल्कुल। मैं मेरा एक कॉलम आता था काव्य शास्त्र विनोदेना, उस पर हम लगातार संस्कृति और कला साहित्य पर चर्चा किया करते थे और वो कॉलम लगातार छपता था।
जी।
बाद में वो एक दूसरा पक्ष के नाम से पुस्तक प्रकाशित हुई बिहार से ही, और उसे बिहार सरकार ने अपना सर्वोच्च पुरस्कार रामेश्वर सिंह कश्यप पुरस्कार मुझे 2018-19 में उस पुस्तक पर मिली।
हम्म हम्म।
तो उससे क्या होता था कि हम कला संस्कृति के विभिन्न आयामों को समझते थे, उस क्षेत्र के तो थे नहीं लेकिन उन्हीं से समझते थे और उन्हीं के विचारों को, उन्हीं के बताए गए चीज़ों को हम अखबार में परोस के जनसंपर्क में छोड़ देते थे ताकि उससे ज़्यादा लोग सीखें और समझें और उसके प्रति रुझान हो, जाने कि क्या संगीत क्या विधा है, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं, वाद्य में कौन कौन सा यंत्र है, उसके कौन कौन से बजाने वाले बिहार में प्रमुख हैं।
जी। हम्म हम्म।
ये सब जानकारी देने से मुझे एक सहूलियत होती थी कि एक बड़ा वर्ग मेरे साथ संस्कृति से, साहित्य से, नाटक से मेरे साथ जुड़ गया। तो मेरा परिवार जो है बड़ा होते चला गया और वो उस कॉलम में जगह पाते गए।
जी।
लगभग मुझे नहीं लगता है कि बिहार के कोई ऐसे व्यक्ति होंगे जो उस कॉलम में नहीं आए होंगे। और मुझे इसका मैंने कह सकते हैं सुख भी है और फ़ख्र भी है कि मुझे उन लोगों ने मौका दिया कि मेरे ऊपर भी लिखें।
बिल्कुल। लिखा जाए।
जी।
जी बिल्कुल। आ, पत्रकारिता अर्थात पठन, पाठन, गहन अध्ययन और लेखन, इन चारों विधाओं का होना बहुत ज़रूरी है एक उच्चतर पत्रकारिता के लिए।
जी।
इसके साथ ही साथ आप साहित्य से भी जुड़े हैं। कई पुस्तकें आप लिख चुके हैं, कई कहानियाँ, कई किताबें, कई कविताएँ आपकी प्रकाशित हो चुकी हैं।
हम्म।
उन कहानियों के बारे में हमारे दर्शकों को कुछ बताएँ।
बिल्कुल। देखिए, मेरे, मेरा नाम पिताजी ने रखा रमाकांत प्रसाद, उसका मतलब होता है लक्ष्मी का पति।
जी।
लेकिन मेरी माँ जानती थी ये लक्ष्मी का पति नहीं होगा, तो उसने मुझे चंदन के नाम से पुकारना शुरू किया। और वो जानती थी कि कहीं ना कहीं दायरा जितना छोटा हो बड़ा हो उसका मतलब नहीं था, लेकिन ये खुशबू फैलाएगा। और उस चंदन के नाम से फिर जब हमने लिखना शुरू किया तो मेरी सबसे पहले कहानी छपी सारिका में, जो उसमें देश की सर्वश्रेष्ठ मैगजीन थी, पापा गंदे हैं शीर्षक से कहानी छपी।
जी, बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन जब वो कहानी छपी तो एक छोटे से शहर में तहलका मच गया। सारिका में छपना बड़ी बात होती थी। अब सब लोग हमसे मिलने जुलने लगे। मेरे साहित्य के जो टीचर थे वो आए खोजते खोजते मिलने के लिए और बोले, बेटा मैं एक सलाह मैं देता हूँ, तुम्हारी पूरी कहानी कविता है, तुम कविता में आओ। और उसके बाद फिर हम कविता में आए तो आज मेरे पास कविता के नाम पर ये दो संग्रह है, उसर में नवान जो हिंदी अकादमी से आए और ये राजभाषा से आया गोईठा थापती लड़की। इसके अलावा दूसरा पक्ष जिस पर मुझे पुरस्कार भी मिला। तो ये सारी चीज़ें कह सकते हैं कि पत्रकारिता पत्रकारिता के साथ में मुझे यह लाभ मिलते चला गया क्योंकि मुझे पात्र मिलते गए।
जी।
हम कहीं गांव रिपोर्टिंग जा रहे हैं तो वहाँ एक महिला मिल रही है, उसका उस, उसके एंगल से कविता लिखी मैंने, उसका जीवन पर कहानियाँ लिखी। तो साथ साथ कहानी, कविता और ये समीक्षा चलते रहा और उसका फलाफल ये हुआ कि आज मेरे पास तीन पुस्तकें हैं जो उस विधाओं में लिखी लिखी गई हैं।
जी। रमाकांत जी, आपकी कई प्रकाशित पुस्तकें हैं, उसर में नवान, साथ ही साथ दूसरा पक्ष और गोईठा थापती लड़की। इन विषयों पर भी प्रकाश डालें, साथ ही साथ हमारे दर्शकों को बताएं आपकी आने वाली कुछ खास पुस्तकों के बारे में।
जी बिल्कुल। ये ऊसर में नवान जो है वर्ष अंठानवे में प्रकाशित हुई थी और वो हिंदी अकादमी के द्वारा स्वीकृत होकर के फिर वहाँ से छपी थी।
जी।
क्योंकि एक छोटा छोटी सी बात बताना चाहता हूँ कि जब हम कहानी लिखने लगे तो माँ को लगा कि साहित्यकार का मतलब होता है ज़मीन जायदाद बेच देने वाला। तो उसने उसने कहा कि भाई एक बात करना कि तुम अब इसमें अपना पैसा खर्चा मत करना, चाहे जो हो जाए, बच्चों के हक का पैसा इस किताब में मत झोंकना।
जी।
तो हमने सोचा कि भाई तब छपेंगे कैसे, तो हुआ कि हिंदी अकादमी ने स्वीकृत करेगी, पैसा देगी, छप जाएगा।
हम्म हम्म।
दूसरी किताब भी राजभाषा पैसा दी, छप गई। हमने अपने से कोई योजना नहीं की। हाँ, जो आने वाली पुस्तकें हैं उस पर मैं बताना चाहता हूँ, मैं संस्मरण लिखना चाहता हूँ, राजनीतिक भी और ये साहित्यिक भी। क्योंकि अब मैं नौकरी में हूँ नहीं तो अब उस तरह का कोई भय भी नहीं है। तो राजनीतिक संस्मरण और साहित्यिक संस्मरण दोनों को देना चाहता हूँ कि लगभग जो चीज़ें होती हैं ना कि खाने का दांत कुछ और दिखाने का दांत कुछ, ये साहित्यिक और सामाजिक और राजनीतिक जगत में होते रहता है।
जी।
तो उसका डिमांड भी है, मैं उसको लिख रहा हूँ। और उसके अलावा कहानी संग्रह अभी तक नहीं आई है, तो कहानी संग्रह जो छपी है कहानियाँ उनको लेकर के भी आना है। पापा गंदे हैं शीर्षक से उसको हम लाएंगे ये। तो आगामी योजना ये है।
जी, इसके साथ ही साथ रमाकांत जी आपने कई कविताएं भी लिखी हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
कुछ अपने लिखित खास कविताओं की अगर कुछ पंक्तियां हमारे दर्शकों के साथ साझा करें।
जी, जी। जी, मैं, मैं दो बहुत छोटी कविताएं जो हैं मैं इस समय सुनाऊंगा, चूँकि दूरदर्शन का अपना एक समय होता है।
जी।
तो मेरी पहली कविता का शीर्षक है सच कहना साथी। सच कहना साथी, जिस मोड़ से हम छूट चले थे, याद ने अचानक मुड़कर देखा। जेहन की तमाम खिड़कियां तोड़ते निकल रहा था वक्त, जिसके हाथ में गुलाबी कागज वाली वही चिट्ठी जिसे मैंने कई सुबह अपने अंतरतम ओस से नहला नहला तुम्हारे नेह के काबिल बनाया था।
क्या बात।
धुआं उठ रहा था। जिसे तुम्हारे नेह के काबिल बनाया था, धुआं उठ रहा था। उम्मीद है इसके जलने या बुझने तक मैं एक उम्र बीत चुकेंगे। मुआवजे में आंखों में उम्र ढुलकते, गालों को सींचते एक पगडंडी हमारे ज-, अगले जन्म तक तैयार हो चुकेगी, जहां जल जाने का या फिर राख हो आने का सुबह जाता रहेगा। सच कहना साथी, तुम्हें मेरी बातों का विश्वास तो होता है ना। सच कहना साथी, तुम्हें मेरी बातों का विश्वास तो होता है ना।
क्या बात है।
एक छोटी सी कविता सुनाएंगे, एक बार आओ ना। जब मेरी आंखों में तैरा करते थे तुम्हारे सपने, लोग कहते थे पत्थरों के पार देखा करती है तुम्हारी आंखें। मेरी आंखें, मेरी बर्फीली आंखें अब शून्य में ताकती हुई अपने भीतर टटोलती है वो नमी जिसे छोड़ आया था मैं तुम्हारी खुशी के लिए। आज कर्षणा के धरातल पर निरंतर फिसलते जाना, जैसे कविताओं में सौंदर्य का चूक जाना। तुम बहुत खूबसूरत हो साथी, तुम बहुत खूबसूरत हो। जब यह सारे शब्द नदी के तीर तुम्हें याद करते लिख रहा था, बालू के कण भींग चले थे। जब तुम्हें याद करते ये शब्द लिख रहा था, बालू के कण भींग चले। ऐसा लगता है याद के एक दूसरे सिरे पर जब हमारी आत्मा जड़ नहीं हुई है, तो नदी के तीर पर लिखी उन इबारतों में अपनी मुस्कान भर जाओ ना साथी, तुम एक बार आओ ना साथी, तुम एक बार आओ ना।
क्या बात है।
धन्यवाद।
किस प्रकार आपने दो दूर रहने वाले दोस्तों को या साथी को या यारों को एक किस प्रकार एक दूसरे को याद कर रहे हैं, एक दूसरे से मिलने के लिए, इस बात को कविता की उन पंक्तियों में जो आपने पिरोया है, ये बहुत ही खूबसूरत और काबिल तारीफ़ है।
हाँ। बिल्कुल, हाँ, दोस्तों को। हाँ, बिल्कुल। जी, जी।
और बिल्कुल जब आप कोई कार्य करते हैं और उस कार्य के लिए जब आपकी सराहना की जाती है, आपको सम्मानित किया जाता है, इससे बड़ी उपलब्धि जीवन में और कुछ नहीं होती है। तो रमाकांत जी, आपको आपने आपके कार्यों के लिए कई सम्मान से भी सम्मानित किया गया है, जिसमें कुछ खास आपने बताया है साहित्य शिखर युवा सम्मान, साथ ही साथ कला लेखन साहित्य पुरस्कार, अवामी उर्दू निफाज कमेटी सम्मान, कई सम्मान के से भी आपको नवाजा गया है, सम्मानित किया गया है।
जी।
कैसी अनुभूति होती है, इसके बारे में क्या बताना चाहेंगे?
ऐसा लगता है कि जब सम्मान होता है तो वो एक अपने में यह भाव उत्पन्न होता है कि मुझे कोई देख रहा है, मेरा कोई मूल्यांकन कर रहा है, मेरा कोई आकलन कर रहा है, तो मुझे सावधान होना चाहिए।
जी। बिल्कुल। जी।
मुझे लिखने वक्त अब ध्यान देखना है कि अब हम पर भी नज़र डाली जा रही है, वरना उसके पहले तो निस्वंद लिखते थे, कोई देखने वाला कोई देख रहा है नहीं देख रहा है उसकी फिक्र नहीं करते थे। लेकिन जब पुरस्कार मिलता है तो आपका मूल्यांकन होता है। और मुझे अच्छा लगा कि जो लगातार नाटकों और कला संस्कृति की समीक्षा की, उस पर बिहार सरकार ने मुझे डॉक्टर रामेश्वर सिंह कश्यप पुरस्कार से सम्मानित किया, जो शीर्ष पुरस्कार था। और मुझे लगा कि कहीं न कहीं मुझे कला समीक्षा का एक मेहनताना मिल गया और लगा कि मेरे लिखना सार्थक हो गया कि अब अब अगर सरकार भी इसको सहमति दे रही है, समाज तो सहमति पहले ही दे चुकी है, तो लगा कि आप कुछ सफलता की ओर कदम बढ़ा रहे हैं, ये आपको लगता है। और फिर आपको सतर्क भी करता है कि आपकी अगली रचना इससे भी बढ़िया होनी चाहिए, ताकि फिर आपको सम्मान या पुरस्कार या लोग आपको स्वीकार करने लगे।
जी। बिल्कुल, आपकी ज़िम्मेदारियाँ बढ़ जाती हैं और जब आप ऊंचाई पर होते हैं तो किसी भी क्षेत्र में तो कहते हैं लोग आप पे नज़र रखते हैं, आपको देखते हैं, आपका अनुसरण करते हैं, कोशिश करते हैं कि आपसे कुछ सीखें।
बढ़ जाती है। जी।
तो हमारे बहुत सारे दर्शक हैं जो पत्रकारिता के क्षेत्र में आना चाहते हैं, इसके बारे में जानना चाहते हैं, उन युवाओं के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
अगर पत्रकारिता मानना चाहते हैं तो यह मान के चलिए आप लोग कि यह अब पेशा हो गया है। अगर आपके अंदर में कोई इस तरह का कुछ इल्म नहीं है कि मुझे पत्रकारिता अपने पैशन के लिए करना है, पेशा के लिए नहीं करना है, तो आपका स्वागत है।
जी, जी।
अगर पेशा को ध्यान में रखेंगे तो बहुत सारी दिक्कतें आएंगी, आती रही हैं, हमने झेला भी है और आप भी आगे झेलेंगे। लेकिन अगर सचमुच आपका पैशन है, पेशा नहीं है, तो आइए, तो सबसे पहले भाषा को मजबूत बनाइए, भाषा को आधार दे करके आगे बढ़िए और आप तय कीजिए स्पेशलिटीज़, आप किस क्षेत्र में काम करना चाहते हैं। ऑलराउंडर बनिए, लेकिन कुछ फील्ड स्पेशलिस्ट चुन लीजिए ताकि आप उस क्षेत्र में अच्छा कर सकें, तभी आपकी पत्रकारिता को मिलेगा।
जी।
वरना अगर कुछ इधर कुछ उधर करते रह जाएंगे तो एक पत्रकार बन जाएंगे और ऐसे विशेषज्ञ बनने के लिए आपको किसी न किसी जगह जाना होगा। तो सबसे पहले पेशा नहीं मानिए, पैशन मानिए और आपको दिमाग में हो कि मुझे कुछ सुधार करना है, समाज को कुछ देना है, कुछ समस्याओं का निदान करना है, सरकार और जनता के बीच कोई रास्ता ढूंढना है और उसमें आप कहीं फलाफल नहीं होंगे तो आइए, स्वागत है, वरना बहुत निराशा होगी। क्योंकि अभी जो पत्रकारिता का जो एक तरह से कह सकते हैं कि लोगों में आकर्षण बढ़ा है, वो आकर्षण के पीछे एक बहुत मैं कह सकते हैं कि धुंधली ज़िंदगी है, अंधकारमय ज़िंदगी है, जहां आप एक दूसरे बड़े पेशे करने वाले लोगों को, इवन हम तो ये कहेंगे कि आपका साथी कोई क्लर्क भी होगा, उसकी ज़िंदगी को देख करके आप में कोफ्त हो जाए तो समझ लीजिए कि आप पत्रकारिता नहीं कीजिए।
जी। जी।
और अगर नहीं कोफ्त आता है तो जूझिए, कीजिए, समाधान निकालिए और अपने में सुख अनुभव कीजिए कि मैंने एक समस्या का निदान सरकार के द्वारा करा दिया है।
हम्म हम्म।
जी।
बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। पत्रकारिता, साहित्य, कहानी, कविताओं से जुड़ी इतनी सारी विषयों पर चर्चा करने के लिए, इतनी सारी बातें साझा करने के लिए और अपना वक्त हमारे दूरदर्शन, हमारे कार्यक्रम को देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।
जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
दोस्तों, आपका, आपको हमारा आज का कार्यक्रम कैसा लगा? आपके सुझाव, आपके पत्र हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं। आपके विचार, आपके सुझाव, आपके कथन, आपके पत्रों द्वारा हम तक पहुंचते हैं, जो हमें ये बताते हैं कि आपका साथ और आपका प्यार हमारे कार्यक्रम के साथ बना हुआ है। जी हाँ, उठाइए कागज़ और कलम और नोट कीजिए हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम बिहार बिहान, निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है director D D K Patna at the rate of Gmail dot com.